हरीश अगरवाल जोकी अपनी सांसारिक यात्रा पूर्ण कर प्रभू चन्नों में जावी राजे हैं उनके आत्मिक शांति हेतु रस्म पगडी श्री गीता मंदिर मॉडल टाउन जाल अंधर में कीगी इस मौके पर पंडितों ने श्री गरुपुरांज के पाठ का भोग डा कर स्वर्गी हरीश अगरवाल की आत्मिक शांति हेतु प्राथना की इस मौके पर पूर्व मेयर जगदीश राज राजा सहित पारिवारिक सदस्यों में बेटा मुनीश अगरवाल अनुभा अगरवाल आशो गुपता आशिश गुपता अनुव अगरवाल चिराग जांग अलीशा सहित राच्रेतिक धार्मिक तथा समाचिक वरक से जुड़े लोगों ने पहुंचकर स्वर्गिये हरीश अगरवाल को शर्धांचली भेंट की एक जीवात्मों जिसमें इस अंसाल रुपी माया नगरी में आँखे खोलती है तो जल्द के साथ ही आँखे ख उसके मन में इस माया के प्रती इच्छाएं और कामनाई पैदा हो जाती है और सारा जीवन वो इने इच्छाओं को इने कामनाओं को पूर्ण करने भी लगा देता है लेकिन शास्त्र कहते हैं इनसाम के जीवन में जिस समय इन कामनाओं का आगमन होता है तो उसके जीवन मे उसका जो लक्ष है उसका उसको वह बिसर जाता है उसको वह भूल जाता है जैसे स्वामी रामत देवित जी एक बड़ा ही सुन्दर एक्जाम पर एक उधारण दिया करते हैं इस विश्य को कहते हैं मान लेजे कि एक स्त्री अपने मुख पर घूगट डालकर दरपण के सामने बैठे कि मिरल के सामने बैठे तो जिस प्रकार से वो अपना चहरा नहीं देख सकती है ना क्योंकि उसमें अपने मुख को ठका हुआ है ठीक इसे प्रकार से जब इंसान की आंखों पर भी इन कामना का घूगट आ जाए तो वह भी अपने जीवन के लक्षे को अपने जीवन के प्रमख उद्दिश्य को कभी देख नहीं पाता है यह कामनाई इंसान को अपनी और खीचती है अपनी और घसीरती है और जीवन का लक्षे वो पर मात्मा कहीं दूर छुट जाता है एक बार महा महात्मा बुद्ध जीवन को जी रहा होता है